हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। Internet information services video series के इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम IIS में एक सिंपल website कैसे क्रिएट और पब्लिश कर सकते हैं। एक सिंपल website को क्रिएट और पब्लिश करने के लिए हम बहुत ही सिंपल तीन स्टेप्स फॉलो करेंगे। और ये तीन स्टेप्स हैं कि सबसे पहले मेरे पास वो web कंटेंट होना चाहिए या web पेजेस होने चाहिए जिन्हें मैं पब्लिश करना चाहता हूँ, जिसे आप खुद बना सकते हैं किसी हेल्पिंग टूल से, या फिर ज़्यादा अच्छा आइडिया ये होगा किसी web डेवलपर से आप इसे डेवलप करवाएँ, उसकी डिजाइनिंग करवाएँ, यानी कि कैसा भी केस हो लेकिन आपके पास कोई ऐसा कंटेंट होना चाहिए जिसे आप पब्लिश कर सकें। दूसरा स्टेप है कि आपको इस web कंटेंट को एक फोल्डर में प्लेस करना है और बाय डिफ़ॉल्ट जो रूट लोकेशन होती है इस web कंटेंट की वो होती है सिस्टम ड्राइव में आईनेट पब फोल्डर में www root नाम का एक फोल्डर होता है। ये फोल्डर जब हम IIS रोल इंस्टॉल करते हैं तो अपने आप से सिस्टम ड्राइव में क्रिएट हो जाता है। तो आप देखेंगे कि हमारी सी ड्राइव में एक आईनेट पब नाम का फोल्डर और उसके अंदर एक और फोल्डर www root हमें अवेलेबल होगा। तो हमें इस web कंटेंट को यहाँ पे प्लेस करना है। अगर आप चाहें तो इसे कहीं और भी प्लेस कर सकते हैं किसी और फोल्डर में, लेकिन उसके लिए कुछ हमें एक्स्ट्रा स्टेप्स करने पड़ेंगे और चीज़ों को सिंपल करने के लिए हम सिंपली इसे प्लेस करेंगे इसकी डिफ़ॉल्ट लोकेशन के ऊपर। और तीसरा स्टेप है कि हमें बाइंडिंग्स और सेटिंग्स करनी पड़ेंगी। इस website को बाइंड करना पड़ेगा किसी आईपी एड्रेस से और कुछ सेटिंग्स करनी पड़ेंगी ताकि website अपना डेटा इस फोल्डर से उठा सके। तो चलिए अपनी नई साइट को क्रिएट और पब्लिश करने के लिए हम windows Server 2012 के IIS server के ऊपर चलते हैं। तो देखिए मैं अपने windows Server 2008 के ऊपर आ गया और यहाँ पे हमने internet information services manager को ओपन कर रखा है। इस web server में DC1 नाम के server में एक डिफ़ॉल्ट website जो अपने आप से क्रिएट हो जाती है और जिसके बारे में हमने लास्ट वीडियो में जानकारी ली थी वो आपको दिख रही है यहाँ पे। तो एक नई website को क्रिएट और पब्लिश करने के लिए हम थ्री सिंपल स्टेप्स में से फर्स्ट स्टेप लेते हैं, एक web पेज बनाते हैं। तो वैसे तो network एडमिनिस्ट्रेटर्स का काम नहीं होता है web कंटेंट को क्रिएट करना, ये एक स्पेशलाइज्ड जॉब है जो कि web डिज़ाइनर्स और web कंटेंट डेवलपर्स करते हैं। तो मैं एक सिंपल एक बेसिक HTML पेज बनाता हूँ। तो मैं यहाँ लिखता हूँ welcome to king JST website और इसे सेव एज करता हूँ। इसके बाद हम इस प्रोसेस के सेकंड स्टेप को परफॉर्म करने वाले हैं, यानी कि इस कंटेंट को सेव करने वाले हैं या प्लेस करने वाले हैं web कंटेंट्स की रूट डायरेक्टरी में, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट सिस्टम ड्राइव में होती है। तो मैं यहाँ से कंप्यूटर को क्लिक किया और एक ही ड्राइव है जो सिस्टम ड्राइव भी है, सी ड्राइव, इसको क्लिक किया और यहाँ पे देखिए एक फोल्डर है आईनेट पब।
इसको डबल क्लिक किया और यहाँ से www root को डबल क्लिक किया। यहाँ पे सेव एज टाइप में ऑल फाइल्स को सिलेक्ट किया और यहाँ पे इस फ़ाइल का नाम रखा jst.html, यानी कि मेरी फ़ाइल का नाम जो है वो है jst और इसका जो फॉर्मेट है वो html फॉर्मेट है ताकि वेब ब्राउजर्स के थ्रू ये ओपन हो सके। इसी लोकेशन पे हमारा डिफ़ॉल्ट website का जो डिफ़ॉल्ट पेज होता है वो भी यहीं पे सेव होता है। मैं यहाँ से सेव बटन को क्लिक करता हूँ, इसको क्लोज करके एक बार चेक कर लेता हूँ कि मेरा वेब पेज प्रॉपरली ओपन हो रहा है कि नहीं हो रहा। तो इसके लिए मैं कंप्यूटर्स पे जाता हूँ, C drive, inet pub, W W W root, उस फोल्डर में जहाँ पे हमने इसको प्लेस किया है जो कि डिफ़ॉल्ट लोकेशन है वेब कंटेंट के लिए। और यहाँ से इस फाइल को डबल क्लिक करके देखते हैं तो देखिए फाइल हमारी वेब ब्राउज़र में ओपन हो रही है, यानी कि ये तैयार है। और अब हम देखेंगे कि हम थर्ड स्टेप कैसे परफॉर्म करते हैं, यानी कि इस वेब पेज को अपनी website के साथ पब्लिश करना। तो इसके लिए मैं IIS पे आ जाता हूँ और यहाँ से साइट्स पे राइट क्लिक करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन है ऐड website, इस ऑप्शन को मैं सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे आपसे साइट का नाम पूछा जा रहा है, आप साइट का नाम दे दीजिए, कोई भी नाम। मान लीजिए मैं इसका नाम रखता हूँ JST1। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेशन पूल में देखिए अपने आप से जहाँ पे पहले डिफ़ॉल्ट ऐप पूल आ रहा था, एक नया पूल ऐड हो गया है। एप्लीकेशन पूल बेसिकली यूज होता है अगर हम एक web server के ऊपर मल्टीपल साइट्स को होस्ट कर रहे हैं तो ये एक website को दूसरे website से आइसोलेट करता है ताकि अगर एक website में कोई प्रॉब्लम आ जाए तो वो दूसरे को इफेक्ट ना करे। तो देखिए अपने आप में एक कॉन्सेप्ट है। अगर आप इसको डिफ़ॉल्ट पे रखना चाहते हैं या कोई ऑलरेडी एप्लीकेशन पूल पहले से बना हुआ है तो आप इसको वहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन रिकमेंडेड यही होता है कि आप इसको अलग-अलग ऐप पूल या एप्लीकेशन पूल्स में रखें। इसके बाद कंटेंट डायरेक्टरी, तो इसको डिफ़ॉल्ट पाथ दे देते हैं जो कि हमने सी ड्राइव में आईनेट पब नाम के फोल्डर में और इसके अंदर डब्ल्यू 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 रूट नाम का फोल्डर है। तो देखिए यहाँ पे हमारी फाइल का नाम नहीं आ रहा है, फोल्डर का नाम आ रहा है उस रूट फोल्डर का जहाँ पे हमने अपने कंटेंट को प्लेस किया है। तो देखिए यहाँ पे नाम दिख गया है। इसके बाद यहाँ पे देखिए बाइंडिंग्स में आप इसे बाइंड कर सकते हैं HTTP और HTTPS की तरह, लेकिन HTTPS की तरह अगर हम इसको बाइंड करना चाहेंगे तो देखिए यहाँ पे हमें SSL सर्टिफिकेट इस website को प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो ऐसा कोई भी सर्टिफिकेट अभी हमारे इंटरनल CA से या एंटरप्राइज CA से या फिर कोई थर्ड पार्टी CA से हमने नहीं लिया हुआ है, तो इसलिए यहाँ पे कोई सर्टिफिकेट की ऑप्शन नहीं आ रही है। तो इसके बाद हम इसका टाइप दोबारा से HTTP सेट करते हैं और यहाँ पे IP एड्रेस में हमारा कोई भी अनअसाइंड IP एड्रेस ये यूज़ कर सकता है, लेकिन मेरे network इंटरफेस कार्ड्स के ऊपर मैंने मल्टीपल एड्रेसेस दे रखे हैं तो हम इनमें से कोई भी एड्रेस यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ 192.168.1.101।
और इसके बाद पोर्ट नंबर 80 जो कि डिफ़ॉल्ट पोर्ट है, और होस्ट नेम अभी के लिए हम खाली छोड़ रहे हैं, इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे देखिए ऑप्शन है कि स्टार्ट website इमीडिएटली। अगर आपके server के ऊपर सिर्फ एक ही network इंटरफेस कार्ड है और उसके ऊपर आपने सिर्फ एक ही आईपी एड्रेस असाइन किया हुआ है तो एक समय पे एक ही website आपकी रन करेगी। तो एक ऑप्शन ये हो सकती है कि आप इस डिफ़ॉल्ट website को स्टॉप कर दें और इस website को स्टार्ट कर दें या जैसा भी। तो हम ओके बटन को क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक नई website क्रिएट हो गई है जी एस टी वन। अब हम इसको ज़रा चेक करके देखते हैं कि ये वर्क कर रही है कि नहीं कर रही। तो यहाँ पे देखिए ब्राउज 192.168.1.101 ऑन पोर्ट 80 और जो टाइप है जो वो HTTP यूज़ हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे मेरा web पेज ओपन नहीं हो रहा है। ये डिफ़ॉल्ट website का web पेज ओपन हो गया क्योंकि ये भी उसी लोकेशन पे प्लेस्ड है। तो चलिए इसका कारण ज़रा चेक करते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है। तो इसके लिए मुझे यहाँ पे एक छोटा सा स्टेप परफॉर्म करना पड़ेगा। यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट की, अगर मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे web पेजेस के नाम हैं, जैसे default dot H T M, default dot A S P, index dot H T M, index dot H T M L, I I S start dot H T M, जो कि हमारे web कंटेंट की रूट डायरेक्टरी में पड़ा हुआ था, और ये इसने इनहेरिट किए हैं। लेकिन हमारे जो web पेज का नाम है वो है J S T dot H T M L. तो मैं आपको दिखा दूं, तो मैं कंप्यूटर को क्लिक करता हूं, आई नेट पब को, डब्ल्यू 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 रूट को, और यहाँ पे देखिए J S T dot H T M L हमारे web पेज का नाम है। तो मेरे को यहाँ पे नया पेज ऐड करवाना पड़ेगा, तो मैं ऐड बटन पे क्लिक करता हूँ और बिल्कुल एग्जैक्टली वही नाम जो हमारे web पेज का नाम है यानी कि J S T dot H T M L type करके ओके बटन को क्लिक करता हूँ। तो देखिए यहाँ पे इसकी प्रायोरिटी J S T dot H T M L की हाईएस्ट है। अब हम दोबारा से ट्राई करते हैं इसको। तो मैं जे एस टी वन को क्लिक करके one ninety two one sixty eight one dot one zero one को क्लिक करता हूं तो देखिए इस बार हमारा web पेज ओपन हो गया है। जबकि पहले हमारा जब हम one ninety two one sixty eight one dot one zero one को ओपन कर रहे थे तो डिफ़ॉल्ट web पेज ओपन हो रहा था, लेकिन अगर हमने इसको दोबारा से ट्राई किया तो देखिए यहाँ पे welcome to king G S T website आपको लिखा आ रहा है। एक बार दोबारा से इसको ट्राई करते हैं web ब्राउज़र को ओपन करके। तो एड्रेस बार में मैं one ninety two one sixty eight one dot one zero one type करता हूँ और एंटर प्रेस करता हूँ तो देखिए हमारी website ओपन हो रही है और ये किसी भी क्लाइंट से जो इस server तक पहुंच सकता है इस आईपी एड्रेस को यूज़ करके वो इसे कहीं से भी एक्सेस कर सकता है। तो इस वीडियो में हमने internet information services या IIS में सिंपल website को क्रिएट और पब्लिश करने का तरीका सीखा। तो ये website हमने तीन सिंपल स्टेप्स में सीखी जो कि आपको आपकी स्क्रीन पे दिख रहे हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.